Assalamu alaikum, welcome to my YouTube channel Towards Medicine. In this video we will discuss about Henderson Hasselbalch equation. So let's start it. तो Henderson Hasselbalch equation की बात कर लें। Henderson Hasselbalch equation तो ये बेसिकली किसके लिए है? This equation is for determining the pH of a buffer solution. इसके ज़रिए हम किसी बफर की pH को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस इक्वेशन की डेरिवेशन हमने देखनी है कि इसको ड्राइव किस तरह किया जाता है। उसके लिए हम एक एसिड लेते हैं, सपोज ये एक फ़र्जी एसिड है एच ए, और ये आयोनाइज होता है, आयोनाइज होके H पॉजिटिव और ए नेगेटिव दे रहा है। तो इसका हम के ए लिखते हैं, dissociation constant K A is equal to product by reactant H positive A negative divided by H A. तो ये इसका आ गया के ए डिसोसिएशन कांस्टेंट, ठीक है। तो अब इसको हम वैल्यूज़ को उधर ले जाते हैं, इधर एच ए जो डिवाइड हो रहा है दूसरी साइड पे इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, के ए इंटू एच ए, और इधर ए नेगेटिव मल्टीप्लाई हो रहा था इसको डिवाइड कर देते हैं दूसरी तरफ ए नेगेटिव, तो ये हमारे पास आ जाएगा एच पॉजिटिव, ठीक है। हमने बेसिकली ph डिटरमाइन करनी है जिस पे कोई buffer solution वर्क कर रहा है। तो ये हमारे पास फार्मूला आ गया। अब हमने क्या करना है, हमने इसका जो है नेगेटिव लॉग ले लेना है। नेगेटिव लॉग हमने लेना है दोनों तरफ, तो H positive is equal to K A H A by A negative. इस टर्मिनोलॉजीज को हमने सेपरेट कर लिया, के ए को हमने सेपरेट कर लिया और हम इसका नेगेटिव लॉग लेंगे। तो इस साइड पे हो जाएगा negative log H positive is equal है negative log K A plus into negative log H A बटा ए नेगेटिव, ठीक है। तो ये आ गया हमारा हमारी इक्वेशन, ओके हो गया। अब बुक में इन्होंने नेगेटिव लॉग की बजाय पहले उन्होंने लॉग लिया, उसके बाद उन्होंने नेगेटिव वन से मल्टीप्लाई किया। अब नेगेटिव लॉग इकट्ठा लिख दें तो वो भी ठीक है। उसके बाद नेगेटिव लॉग एच पॉजिटिव, इसको हम क्या कह देते हैं, ये किसके इक्वल होता है, ये होता है ph के इक्वल। तो ये आ गया ph इसकी जगह। उसके बाद नेगेटिव लॉग के ए किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है पी के ए के। तो इसकी जगह हम लिख देते हैं P K A plus into negative log H A बटा ए नेगेटिव, ठीक है। तो ये नेगेटिव है, इधर मल्टीप्लाई होगा पॉजिटिव के साथ, तो नेगेटिव पॉजिटिव ये नेगेटिव ही आएगा। तो ये आ जाएगा P K A negative log H A बटा ए नेगेटिव। अब इस इक्वेशन को हम इन्वर्ट कर देंगे, ए को हम ऊपर ले जाएंगे, एच ए को नीचे ले आएंगे। तो इससे क्या होगा, इन्वर्ट करने से जो नेगेटिव की ये वैल्यू है ये पॉजिटिव में चेंज हो जाएगी। तो इस तरह हमारे पास pH की इक्वेशन आ जाएगी P K A plus log A negative divided by H A. तो ये आगे इक्वेशन जो हमने ड्राइव किया है इस एसिड को यूज़ करते हुए, तो इसमें एच ए क्या था, एच ए हमारा था एसिड, ठीक है, और जो ए नेगेटिव थी ये हमारी बेस थी, क्योंकि रिवर्स रिएक्शन में ए नेगेटिव इस हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करके एसिड बनाएगी, तो ए नेगेटिव बेस है, एच ए एसिड है। तो यहाँ पे इक्वेशन में हम एसिड और बेस भी लिख सकते हैं। तो आ जाएगा P H is equal to P K A plus log, ऊपर आ जाएगी बेस डिवाइडेड बाय एसिड। तो इससे हम किसी भी एसिड की pH, किसी buffer solution की pH हम फाइंड कर सकते हैं जिस पे वो काम कर रहा है। तो यहाँ पे हम देखें कि pH किस चीज़, किस किस चीज़ पे डिपेंडेंट है, ये पी के ए पे डिपेंड कर रही है, उसके अलावा हम बेस और एसिड की जो कंसनट्रेशन है उनकी रेशियो पे डिपेंड कर रही है। तो अगर एसिड और बेस की कंसनट्रेशन इक्वल हो, एसिड कंसनट्रेशन बराबर हो बेस के, तो उससे क्या होगा कि जो एसिड और बेस काटे जाएंगे और यहाँ पे आ जाएगा लॉग वन, ठीक है। तो लॉग वन की वैल्यू जो होती है वो ज़ीरो के इक्वल होती है, तो उस केस में pH बराबर आ जाएगी पी के ए के, ठीक है। तो कोई एफिशिएंट बफर वो होता है जिसमें pH और पी के ए बराबर हो, वो मोस्ट एफिशिएंट बफर होता है। और ज़्यादातर बफर जो एफिशिएंटली वर्क करते हैं वो अपनी पी के ए की प्लस माइनस वन की रेंज में वर्क कर रहे होते हैं। तो अब ये टॉपिक जो है आप चाहे इसको हार्पर से प्रिपेयर करें चाहे सत्या से प्रिपेयर करें। सत्या में उन्होंने एच ए के बजाय यहाँ पे कार्बोनिक एसिड लिया हुआ है, ठीक है, बाकी जो डेरिवेशन है वो सेम है। Thank you.